Very good morning class, dear students of class 3rd, how are you all? I hope all are very good and also enjoying your online classes and also prepared for your final examination course and dear students, once again I am here with your new video and today in this video I discuss about that your English project work. बच्चों आपको जो प्रोजेक्ट वर्क दिया जा रहा है, class 2nd में में भी आपको जो भी वक दिया जाता होगा, लेकिन class 3rd में जो आपको वक दिया जा रहा है, सभी बच्चे टीचर द्वारा दिये गए गाइडलाइन्स को फॉलो करके प्रोजेक्ट वक कम्प्रीट करेंगे, बच्चों आपको प्रोजेक्ट वक अपने English के कॉपी में ही बनाना है, तो आपकी जो कॉपी होगी, आप अपने कॉपी में ही बनाएंगे, जिन बच्चों के कॉपी भर चुकी होगी, रिवीजन वक के द्वारा, आप एक पतली सी कॉपी ले लेंगे, और उसमें आप English का प्रोजेक्ट वक बनाएंगे, या फिर आप English के कॉपी में ही, चाहे वो ग्रामर हो, चाहे वो आपका रीडर हो, दोनों में से किसी एक कॉपी में आपको प्रोजेक्ट वक बनाना है, सबज़ में आगे बच्चों, तो देखिए आज का टॉपिक आपका प्रोजेक्ट वक का है, क्या है, प्रतिवी पर सबसे बड़ा जो जीव है, वो ब्लू वेल ही है, तो आज आपको क्या करना है, इसको सुन्दर सा ब्लू वेल टॉपिक को लिखना है, और इसको आप पैंसल से शेड भी कर सकते हैं, या फिर आप क्रेयोन कलर से कलर भी कर सकते हैं, तो यह आप पे डिपेंड है, किस तरीके से आप इसको ब्यूटिफुली डेकुरेट करेंगे, नेक्स आपका जो टॉपिक है, दा ब्लू वेल इस दा लार्जेस आनिमल, आपको उसके बास यहां से लिखना है, और यहां तक लिखना है अपने कॉपी में, और नेक्स पेंड में आप यहां पे ब्लू वेल का पिक्चर मार्केट से लेकर ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर आप मार्केट से लेकर पिक्चर भी पेस्ट कर सकते हैं, तो यह आप पे डिपेंड है, आप अलग अलग पिक्चर भी पेस्ट कर सकते हैं, या फिर यह जो picture दिया गया है इसको भी draw कर सकते हैं या फिर इसके अलावा आप blue well की कोई भी picture draw कर सकते हैं अगर आप draw करेंगे तो color जरूर करिएगा अगर आप draw नहीं करते हैं तो जब भी आप picture paste करेंगे तो उसको अच्छे से cutting करके ही paste करेंगे ओके श्टिरण समझ में आ गया होगा अगर आपको कोई problem होती है प्रोजेक्ट वर में आप life class में discuss करेंगे ओके श्टिरण enjoy your work and take care